Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आइए अपने इस कोर्स को हम लोग आगे बढ़ाते हैं, that is environment by Shankar IAS academy. जो बुक है इसको हम लोग कवर कर रहे हैं इस कोर्स के थ्रू। और हमने ये पिछले लेक्चर में इस कोर्स को स्टार्ट किया है Chapter 1 के साथ, जो है Ecology का, ठीक है। और पिछले लेक्चर में हम लोगों ने बात की कुछ Ecology के बेसिक, हमने समझा कि Ecology क्या होती है, ठीक है। उसके बाद हमने समझे कुछ कंपोनेंट्स के बारे में, जैसे कि biotic components, abiotic components क्या-क्या होते हैं, इनके बारे में हमने थोड़ा सा समझा। उसके बाद हम लोग समझ रहे थे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, और हमने बात की थी कि छह लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि सबसे पहला आपका एक इंडिविजुअल है, दूसरे पे पॉपुलेशन है, फिर कम्युनिटी है, उसके बाद ecosystem है, then biome and then biosphere, ठीक है। तो इनमें से हम जो शुरुआती तीन हमारे जो लेवल्स हैं, यानी कि इंडिविजुअल, पॉपुलेशन और कम्युनिटी के बारे में हम लोग समझ चुके हैं, हम लोग लास्ट लेक्चर में इसको डिस्कस कर चुके हैं। आज जो हम पार्ट डिस्कस करेंगे, जो चौथा हमारा ऑर्गेनाइजेशन का लेवल है, that is your ecosystem, और काफी इंपॉर्टेंट ये रहने वाला है, तो उसको आज हम लोग आज के लेक्चर में स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जो लोग इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स, अपने कलीग के साथ। कम से कम मैं कहूंगा 10 लोगों के साथ आप लोग चीज़ों को जरूर शेयर करें, ठीक है, ताकि लोगों को पता लगे कि इस तरीके की चीज़ें जो है वो यहाँ पर प्लेटफॉर्म वगैरह पे चल रही हैं, इस तरीके के कोर्सेज वगैरह चल रहे हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चीज़ें पहुँच सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके, ठीक है। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग भी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर रहे हैं अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर जो कंटेंट वगैरह है वो हेल्पफुल है, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए सो that कि वीडियोस की नोटिफिकेशंस वगैरह आपसे मिस ना हो, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखिए आज हम बात करेंगे ecosystem को लेकर, ठीक है। An ecosystem is defined as a structural and functional unit of biosphere, ठीक है। ये एक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट ऑफ बायोस्फीयर है जिसमें क्या है, कंसिस्टिंग ऑफ कम्युनिटी। देखिए कम्युनिटी इससे पहला वाला जो लेवल था वो है, ठीक है, community of living beings and the physical environment both interacting and exchanging materials between them. यानी कि एक तो लिविंग बींग्स की कम्युनिटी है। अब ये देखिए लिविंग बींग्स है, तो लिविंग बींग्स में आप इसको ये मत समझिएगा कि ये सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बींग्स है, they can be plants, they can be animal, कुछ भी हो सकता है क्योंकि लिविंग बींग्स है, ठीक है। और लिविंग बींग्स की कम्युनिटी मतलब आप समझ गए कि कम्युनिटी का मतलब क्या था, जहां पर हमने बात की थी कि एक से ज्यादा स्पीशीज है वो कम्युनिटी है, ठीक है। तो आप समझिए कि वहां पर जैसे अगर हम बात कर रहे हैं कम्युनिटी ऑफ लिविंग बींग्स की, तो मतलब वहां पर क्या है कि पेड़ पौधे भी हैं, वहां पर जीव जंतु भी हैं, वहां पर मनुष्य भी हैं, सब कुछ है, ठीक है। और साथ ही साथ जो फिजिकल environment है, जो भौतिकी पर्यावरण है, जो फिजिकल environment है वो भी है, ठीक है। और ये दोनों चीजें आपस में क्या कर रही हैं, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रही हैं और मटेरियल्स को एक्सचेंज कर रही है, ठीक है। यही चीज यहां पर देखिए लिखी गई है कि इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है, जैसे कि प्लांट्स है, ठीक है, पौधे हैं, पेड़ हैं, एनिमल्स हैं, फिश मछलियां यानी कि बर्ड्स, ठीक है, बर्ड्स यानी कि पंछी जो होते हैं वो, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी है, पानी है, सॉइल है एंड पीपल है। ये सारे के सारे इसमें इंक्लूडेड रहते हैं। किसमें? ecosystem में, ठीक। ecosystem जो है वो साइज में वेरी करते हैं and elements, but each is a functioning unit of nature, ठीक है। तो सारे के सारे जो है वो इसके एक फंक्शनिंग यूनिट है। Everything that lives in an ecosystem is dependent on the other species and elements that are also part of that ecological community, ठीक है। तो जैसे पेड़ है, पेड़ पौधे हैं, वो हमने जैसे कल भी बात की थी, कम्युनिटी लेवल पर हम लोग बात कर रहे थे कि पेड़ पौधे जो है वो किस पर डिपेंड करते हैं, आपके एनिमल्स पे। किसके लिए? पॉलिनेशन के लिए, सीड डिस्पर्सल के लिए, ठीक है। और सिमिलरली अगर हम एनिमल्स की बात करें तो एनिमल्स जो है वो प्लांट्स पर और ट्रीज पे निर्भर है। किस चीज के लिए? अपने फूड के लिए, अपने शेल्टर के लिए। तो एक दूसरे के साथ क्या है, इनका आपस में रिलेशन है, ठीक। अगर एक भी पार्ट जो है वो डैमेज होता है या डिसअपियर होता है, यानी कि अगर उसको नुकसान पहुंचता है या वो गायब होता है, तो उसका जो असर है या जो इंपैक्ट है वो एवरीथिंग एल्स, यानी कि हर बाकी चीज पर पड़ेगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। तो इसीलिए environment में कहा जाए या इको, ecosystem में कहा जाए कि आप ये नहीं समझ सकते या ये नहीं मान सकते कि कोई भी स्पीशीज, चाहे वो प्लांट की स्पीशीज हो, चाहे वो एनिमल की स्पीशीज हो, चाहे वो आपके फिजिकल environment का पार्ट हो, आप ये नहीं मान सकते कि अगर आप किसी पार्ट को नुकसान पहुंचा रहे हैं या किसी पार्ट को नुकसान पहुंच रहा है तो उसका डायरेक्ट असर आप पर नहीं होगा, ठीक है। असर होगा, डायरेक्ट हो इनडायरेक्ट हो, वो घूम फिर के असर आपके ऊपर भी जरूर होगा। क्यों? क्योंकि आप भी उसी ecosystem का या उसी environment का एक पार्ट है, ठीक है। चलिए, जब ecosystem हमारा हेल्दी होता है, it means that all the elements live in balance and are capable of reproducing themselves, ठीक है। जब हमारा ecosystem हेल्दी होता है, या हम कब कह सकते हैं कि हमारा ecosystem हेल्दी है, जब उसके सारे के सारे जो एलिमेंट्स हैं, जैसे हमने बताया आपको जितने भी लिविंग बींग्स हैं, फिजिकल environment है, इनके बीच में एक बैलेंस बना हुआ है, एक संतुलन बना हुआ है, और ये एक दूसरे को मतलब ये खुद में, ये खुद एक मतलब रिप्रोड्यूस करने की इनके पास कैपेबिलिटी है, ठीक है। इतनी क्षमता है कि ये रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें फिजिकल environment की, तो इट कैन रिप्लेनिश इटसेल्फ, ठीक है। और लिविंग बींग्स हैं, चाहे प्लांट्स हैं, चाहे एनिमल्स हैं, चाहे ह्यूमन बींग्स हैं, दे कैन रिप्रोड्यूस देमसेल्व्स। तो ये चीज अगर जब तक हो रही है तब तक हम कहेंगे कि हमारा जो ecosystem है वो हेल्दी है, ठीक है। ecosystem छोटा भी हो सकता है as small as a single tree, और बड़ा भी हो सकता है as large as an entire forest, यानी कि एक छोटे पेड़ को भी आप कहेंगे वो भी एक ecosystem है, और एक पूरा का पूरा जंगल जो है, ठीक है, एंटायर फॉरेस्ट जो है वो भी एक तरीके से ecosystem ही है, ठीक। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कंपोनेंट्स ऑफ ecosystem के। हालांकि यहां पर यह लिखा गया है कि ecosystem के और environment के कंपोनेंट्स सेम है, हम थोड़ा सा बात इसके बारे में कर चुके हैं abiotic biotic components के बारे में, थोड़ा सा इसको डिटेल में हम लोग यहां पर आज देख लेते हैं। देखिए abiotic components, आप लोगों को मैंने वर्ड से ही कल बताया था, एबायोटिक का मतलब होता है नॉन लिविंग, ठीक, बायो, क्योंकि वर्ड आप ध्यान रखेंगे बायो, बायो मींस लाइफ, तो एबायोटिक मतलब नॉन लिविंग, जिसमें लाइफ नहीं है, ठीक है।
Abiotic components क्या है? They are inorganic and non living parts of the world. ठीक, क्या क्या कंसिस्ट करते हैं? Soil, water, air, light energy etcetera. It also involves chemicals जैसे कि oxygen, nitrogen etcetera and physical processes जैसे कि volcanoes, earthquakes, floods, forest fires, climates and weather conditions. ठीक है, ये सारे के सारे क्या है? These are your abiotic components, या आप कहेंगे कि नॉन लिविंग या inorganic components of the world. ठीक, abiotic factors are the most important determinants of where and how well an organism exist in its environment. तो एबायोटिक फैक्टर जो है ये काफी इंपॉर्टेंट डिटर्मिनेंट्स हैं जो ये बताते हैं कि कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने environment में कहां पर और कितने अच्छे से एग्जिस्ट करता है, ठीक है, या कितने अच्छे से मौजूद रहता है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एनर्जी की। Energy from the sun is essential for maintenance of life, ये ऑब्वियसली बात है और मैंने आपको ये कल के लेक्चर में ही बताया था कि जो सोलर एनर्जी है वो एक प्राइम सोर्स ऑफ एनर्जी है। ठीक है, कोई भी एक्टिविटी अर्थ के ऊपर हो रही है उसके लिए प्राइम सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है? सन या फिर सोलर एनर्जी। ठीक, in case of plants the sun directly supplies the necessary energy. क्यों? क्योंकि प्लांट्स के केस में आपको पता है एक प्रोसेस होती है that is known as photosynthesis. ठीक है, जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, जो autotrophs होते हैं, वो आपके सोलर एनर्जी या सनलाइट की प्रेजेंस में अपना खाना खुद बनाते हैं through the process of photosynthesis. तो प्लांट्स को तो जो सन है वो डायरेक्टली एनर्जी सप्लाई करता है, एनिमल्स के केस में लेकिन ऐसा नहीं है। ठीक है, एनिमल्स जो है वो सनलाइट को डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, तो उनको क्या होता है कि they obtain it indirectly by eating plants and animals और बोथ। ठीक, क्योंकि फोटोसिंथेसिस से जो एनर्जी स्टोर होगी प्लांट्स पे उसको जब एनिमल्स खाएंगे तो उनको वो इनडायरेक्ट सोलर एनर्जी मिलेगी। Energy determines the distribution of organisms in the environment. Energy जो है वो ये डिटरमाइन करती है कि डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है ऑर्गेनिजम्स का environment में या पर्यावरण में। ठीक है, चलिए इसके बाद आगे बढ़ेंगे, अगला देखेंगे rainfall. Water is essential for all living beings. ये हमें पता है कि पानी जो है वो सबसे ज्यादा जरूरी है, कहा भी जाता है कि जल ही जीवन है। ठीक है, majority of biochemical reactions take place in aqueous medium. जितने भी बायोकेमिकल रिएक्शंस होते हैं ज्यादातर उनमें से जो है वो एक्वस मीडियम में होते हैं। एक्वा जो वर्ड है इसको आप हमेशा ध्यान रखिएगा, एक्वा वर्ड चाहे वो एक्वेटिक हो, चाहे वो एक्वेरियम हो, चाहे वो एक्वस हो, it will always be related with water. ठीक है, aqua word is always related with water. ठीक, water helps to regulate the body temperature. Obviously बात है कि वाटर जो है बॉडी के टेम्परेचर को, यानी कि किसी भी शरीर के तापमान को क्या करता है, नियंत्रण करता है, रेगुलेट करता है। ठीक, further water bodies form the habitat for many aquatic plants and animals. जितने भी एक्वेटिक प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं, ठीक है, जो पानी में रहते हैं, वाटर बॉडीज उनके लिए क्या है, हैबिटेट है, यानी कि जहां पर वो लोग रह सकते हैं। ठीक, अगला जो फैक्टर है that is your temperature, यानी कि तापमान। Temperature is a critical factor of the environment which greatly influences survival of organisms.
ऑर्गेनिजम्स जो है वो टॉलरेट कर सकते हैं certain range of temperatures and humidity को ही। अगर आप इंसानों की ही बात ले लीजिए, चलिए आपको ये तो नहीं पता कि पेड़ पौधे या जो जीव जंतु जो पशु पक्षी है वो कितना टेम्परेचर झेल सकते हैं या बेयर कर सकते हैं, टॉलरेट कर सकते हैं, लेकिन आपको अपना तो पता है, आप ह्यूमन बींग्स हैं, आपको पता है। आप अपना टेम्परेचर की बात कीजिए, बहुत ज्यादा ठंडा होता है तब भी आपको तकलीफ है, बहुत ज्यादा गर्म है तब भी आपको तकलीफ है, ठीक है। तो सिमिलरली जो आप एक सर्टेन रेंज ऑफ टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को टॉलरेट कर सकते हैं, बेयर कर सकते हैं, झेल सकते हैं, सिमिलरली ये बात पेड़ पौधे और पशु पक्षियों के लिए भी है, ठीक है, सिमिलर चीज है। इसके बाद अगला है एटमोस्फेयर। एटमोस्फेयर में क्या है, देखिए, the earth's atmosphere is responsible for creating conditions suitable for existence of a healthy biosphere on this planet, ठीक है। एटमोस्फेयर की वजह से ही क्या है कि हेल्दी बायोस्फीयर यहां पर बना हुआ है। बायोस्फीयर क्या होता है, अगर हम इसको बाद में वैसे देखेंगे, बायोस्फीयर जनरली होता है जो हमारा लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमोस्फेयर का पार्ट है, जो उनका कंबाइंड पार्ट है। अगर मैं इसको इस तरीके से बनाऊं, ठीक है, ऐसे, अगर मान लीजिए ये हमारा लिथोस्फीयर है, लिथोस्फीयर मतलब जो लैंड का पार्ट होता है दैट इज लिथोस्फीयर, ठीक है। अगर मैं इसको बनाऊं हाइड्रोस्फीयर, जो हमारा वाटर का पार्ट है दैट इज योर हाइड्रोस्फीयर, और जो हमारा एयर से संबंधित पार्ट है दैट इज योर एटमोस्फेयर, ठीक। तो इनका जो कंबाइंड पोर्शन है, यानी कि ये बीच वाला आप कह सकते हैं, ठीक है, ये बीच वाला जो रीजन है जहां पर ये तीनों एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं, यानी कि जहां पर लैंड भी है, वाटर भी है और एटमोस्फेयर भी है, और यहां पर क्या होगा कि लाइफ सर्वाइव करेगी, तो that is known as, this portion is known as biosphere, ठीक है। तो बायोस्फीयर में आपका तीनों चीजें होंगी, लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमोस्फेयर। और यहां पर आपको ध्यान यही रखना है कि बायोस्फीयर में एक एसेंशियल कंडीशन है कि लाइफ एग्जिस्ट करेगी, क्योंकि तभी यहां पर जो वर्ड है वो आया है बायो, ठीक है। बायो वर्ड भी आप हमेशा ध्यान रखिएगा, बायो वर्ड का मतलब भी है जहां पर भी बायो वर्ड आएगा दैट मींस लाइफ, ठीक है। तो बायो मींस लाइफ, तो बायोस्फीयर मतलब स्फीयर ऑफ लाइफ, तो यानी कि यहां पर क्या करेगी, लाइफ एग्जिस्ट करेगी, ठीक। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं अगले फैक्टर की, अगले कंपोनेंट की, that is your materials. Organic compound such as proteins, carbohydrates, lipids, humic substance. Humic substance होता है जो बेसिकली आपका ह्यूमस से निकलता है, dead and decayed organic matter, ठीक, that is humus. Are formed from inorganic compounds on decomposition. जब इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स का डिकम्पोजिशन होता है तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बनते हैं, ठीक। इनऑर्गेनिक कंपाउंड जैसे कि carbon dioxide, water, sulphur, nitrates, phosphates and ions of various metals are essential for organisms to survive, ठीक है। इनऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो भी एसेंशियल है। इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के साथ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, मतलब इनऑर्गेनिक में से जब उनका डिकम्पोजिशन होगा तो क्या बनेंगे, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। तो इसलिए इनऑर्गेनिक कंपाउंड भी जरूरी है और ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो भी जरूरी है, ठीक है। इसके बाद यहां पर दो फैक्टर और दिए गए हैं, एक है लेटीट्यूड और एक है एल्टीट्यूड, ठीक है। एल्टीट्यूड का मतलब तो सिंपल मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है ज्योग्राफी के कोर्स में भी, दैट मींस हाइट, ठीक। और लेटीट्यूड का मतलब होता है जो हमारा आप कहेंगे कि एंगुलर डिस्टेंस है from the centre of the earth, ठीक है। जैसे कि इक्वेटर हमारा एक लेटीट्यूड है, हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एक लेटीट्यूड है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न एक लेटीट्यूड है, आर्कटिक सर्कल, एंटार्क्टिक सर्कल, ये तो कुछ कॉमन है। बाकी आपको पता है कि जैसे जैसे इक्वेटर से हम पोल्स की तरफ को बढ़ते हैं तो हर डिग्री पे हमारे क्या है, लेटीट्यूड है, यानी कि we have 90 latitudes on either hemisphere, northern hemisphere में भी और सदर्न हेमिस्फीयर में भी, ठीक है। तो वो होता है latitude. Latitude has a strong influence on the area's temperature, resulting in change of climate such as polar, tropical and temperate. जो पोल्स के पास का रीजन है वो पोलर है, जो ट्रॉपिकल है यानी कि जो आपका इक्वेटर के पास का रीजन है वो ट्रॉपिकल है, और इन दोनों के बीच का रीजन जो होता है उसको बोला जाता है टेम्परेट। और लेटीट्यूड का असर क्यों है, लेटीट्यूड का टेम्परेचर कैसे चेंज होता है, यह आप लोगों को पता होना चाहिए। वैसे ज्योग्राफी में हम लोगों ने ये बात की है, लेकिन फिर भी अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो सिर्फ यही कोर्स फॉलो कर रहे हैं तो उनको मैं थोड़ा सा यहां पर समझा देता हूं। देखिए, मान लीजिए क्या है कि ये आपका सन है, ठीक। अब डायग्राम्स तो आप अच्छे ना बने तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा आप भावनाओं को समझिएगा, ठीक है। देखिए, मान लीजिए ये आपकी अर्थ है, दिस इज योर अर्थ, ठीक है, ये अर्थ है, और ये मैंने आपका यहां पर बना दिया है सन, ये इसकी एक्सेस है जिसके अबाउट अर्थ रोटेट करेगी, ठीक। यहां पर मैं पोर्शन जो दिखा रहा हूं, ये जो लाइन मैंने दिखाई है black line, this is the equator, ठीक है। ये क्या है, इक्वेटर, इससे ऊपर नॉर्थ पोल, इसके नीचे साउथ पोल। अब आपको पता है कि सन से जो अर्थ रेज, जो सॉरी जो सन रेज आती है वो अर्थ पर इक्वेटर पर डायरेक्ट पड़ती है और पोल्स पर थोड़ा क्या होती है, स्लांट होती है, ठीक है। पोल्स पर क्या होती है, स्लांट होती है, और पोल्स पर वो जो सन रेज है स्लांट होने की वजह से क्या होता है कि पोल्स जो है वो ठंडे होते हैं। और जैसे जैसे हम इक्वेटर के पास बढ़ते हैं या ट्रॉपिकल रीजन में आते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में अगर हम बात करें तो वहां पर क्या है कि सनरेज जो है वो डायरेक्टली पड़ती है, ठीक है। हमें कंसेप्ट पता है समर सॉल्स्टिस, विंटर सॉल्स्टिस का कि किस तरीके से जो सन है वो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच में मूव करता है, ठीक है। तो वो चीज हमें पता है। तो इसीलिए यहां पर लिखा गया है कि जो लेटीट्यूड है उसका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है किसी भी एरिया के टेम्परेचर पर, ठीक है। ज्योग्राफी जिसने पढ़ी है उसको ये चीजें अच्छे से पता होंगी, लेकिन फिर भी मैंने आपको थोड़ा सा एक बेसिक आइडिया दे दिया। इससे आप अगर मान लीजिए कंसेप्ट कभी भूल गए हो, पढ़ा तो सबने होगा, मैं ये तो गारंटी दे सकता हूं कि पढ़ा तो सबने होगा, ठीक है, क्योंकि क्लास टेन तक तो I hope की ज्योग्राफी सबके पास होती है, तो वहां पर आप लोगों ने ये चीजें पढ़ी होंगी। अगर इनकेस आप उसको थोड़ा सा आपके माइंड से वो स्लिप हो गया होगा तो ये चीज जो मैंने आपको बताई यहाँ पर कि स्लांट रेज आती है और डायरेक्ट रेज आती है, इससे आप उसको रिलेट अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
ये तो बात हो गई आपकी लेटीट्यूड की। These climate determine different natural biomes, ठीक है, क्योंकि क्लाइमेट के ऊपर भी जो है वो बायोम्स जो है डिपेंड करते हैं, ठीक है, तो इसकी वजह से ये चीज होती है। इसके बाद आप बात कर लेते हैं from sea level to highest peaks, यानी कि सी लेवल से हाईएस्ट पीक की बात हो रही है, यानी कि हम बात कर रहे हैं हाइट की, यानी कि एल्टीट्यूड की, ठीक। Wild life is influenced by altitude. As the altitude increases the air becomes colder and drier, affecting wild life accordingly. अब आपने देखा होगा कि जैसे मान लीजिए प्लेन्स का रीजन है, ठीक है, और पहाड़ी रीजन है, पहाड़ी मतलब आप कह सकते हैं कि जो स्नो कवर्ड हिमालयाज का रीजन है, वहाँ पर एनिमल्स आपको अलग-अलग प्रकार के दिखाई देंगे, आपको हर जगह एक से एनिमल्स नहीं दिखाई देंगे। अगर आपको स्नो लेपर्ड कहें या हम पोलर बेयर की बात करें, ठीक है, पोलर बेयर आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है, मतलब वैसे नहीं देखा होगा लेकिन टीवी वगैरह में आप लोगों ने जरूर देखा होगा, पोलर बेयर डिस्कवरी वगैरह चैनल पे, नेशनल ज्योग्राफिक डिस्कवरी पे, तो आपने देखा होगा कि जो पोलर बेयर वगैरह होते हैं ये कहां पर पाए जाते हैं? ये सिर्फ और सिर्फ हिमालयाज में पाए जाते हैं, क्योंकि इनका जो शरीर का एडेप्टेशन हो चुका है वो इस तरीके का है कि इनका जो फर वगैरह आपने देखा है काफी ज्यादा है, मतलब काफी मोटा फर है, और वो इनको नेचुरली इसीलिए दिया गया है ताकि वो उस ठंडे वातावरण को जहां पर ये रहते हैं उसको बेयर कर सके, ठीक है, उसको झेल सके। अब अगर मान लीजिए पोलर बेयर को अगर आप समुद्री तट पे लेके आ जाएंगे, सी लेवल पे लेके आ जाएंगे, तो वहां पर वो सर्वाइव नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उसके जो शरीर की बनावट है, जो उसके शरीर की आप कह सकते हैं कि उसको जो भी चीजें मिली हुई है, जो नेचुरल अडेप्टेशन हुआ है, वो इस तरीके का नहीं है कि वो कोस्टल रीजन्स के टेम्परेचर को या वहां के क्लाइमेट को बेयर कर सके। तो इसीलिए एल्टीट्यूड का लेवल भी है, और आप देखेंगे कि जैसे जैसे एल्टीट्यूड चेंज होता है, आपके हाइट वगैरह चेंज होती है सी लेवल से ऊपर की तरफ को, आप देखेंगे कि नेचुरल प्लांटेशन जो है, जो नेचुरल वेजिटेशन है वो भी चेंज करती है। जो एनिमल स्पीशीज आपको पाए जाएंगे, जो आप देखेंगे कि कोस्टल एरियाज में एनिमल स्पीशीज अलग तरीके के पाए जाते हैं, मतलब सी लेवल की बात मैं कर रहा हूं। आप जैसे जैसे हाइट में ऊपर को बढ़ते जाएंगे, आप हिमालयाज तक पहुंच जाएंगे तो आपको अलग तरीके के दिखाई देंगे, जैसे याक वगैरह है, ठीक है, पोलर बेयर्स वगैरह है, और भी स्नो लेपर्ड वगैरह है, ये सारे के सारे जो है आपके हिमालयाज में ही पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये थे कुछ abiotic components of the environment या ecosystem. इसके बाद हम कुछ biotic components के बारे में बात कर लेते हैं। फिर से ध्यान रखिएगा, बायोटिक जैसे ही वर्ड आता है, bio means life. Biotic components include living organisms comprising of plants, animals and microbes, ठीक, ध्यान रखिएगा, एनिमल्स, प्लांट्स एंड माइक्रोब्स। अब आप कहेंगे ह्यूमन बींग्स कहाँ है, तो ह्यूमन बींग्स को आप एनिमल्स में इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक। And are classified according to their functional attributes into producers and consumers. तो इनको दो कैटेगरी में क्लासिफाई किया गया है, एक है प्रोड्यूसर्स और एक है कंज्यूमर्स। वर्ड से ही आप समझते हैं, प्रोड्यूसर मतलब जो प्रोड्यूस करेगा, जो खुद बनाएगा, और कंज्यूमर्स मतलब उपभोक्ता, जो कंज्यूम करेगा, ठीक। प्राइमरी प्रोड्यूसर्स जो है इनको autotrophs भी बोला जाता है, दे आर सेल्फ नरिशिंग। और प्राइमरी प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं? Basically they are green plants. मैंने आपको पहले ही बताया ग्रीन प्लांट्स होते हैं, and certain bacteria and algae. तो आप अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं या जो autotrophs हैं वो सिर्फ और सिर्फ ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ठीक है, तो ऐसा नहीं है, कुछ बैक्टीरिया और कुछ एल्गी भी ऐसी होती है जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं? They synthesize carbohydrate from simple organic inorganic raw materials like carbon dioxide and water in the presence of sunlight by the process of photosynthesis for themselves, ठीक है। सनलाइट की प्रेजेंस में, यानी कि सूरज की रोशनी की प्रेजेंस में, ये क्या करते हैं कि जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड है और वाटर है, उसको सिंथेसाइज करके उससे ये बना देते हैं कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक। और उस कार्बोहाइड्रेट्स को ये खुद भी अपने में, मतलब अपने लिए भी यूज करते हैं प्लांट्स, और बाकी लोगों को भी इसको सप्लाई करते हैं, ठीक है। जो नॉन प्रोड्यूसर्स हैं या जो कंज्यूमर्स हैं उनको भी सप्लाई करते हैं। तो आप ये समझ के चलिए कि जो हम खाना खा रहे हैं, मान लीजिए कोई हम, अ, कोई सब्जी खाते हैं, जैसे सब्जी मान लीजिए कोई पेड़ पे होती है, ठीक है, तो सब्जी हम कोई खाते हैं तो हम एक तरीके से सोलर एनर्जी को ही कंज्यूम कर रहे हैं इन एन इनडायरेक्ट वे, ठीक है, क्योंकि प्लांट ने क्या किया है कि उस सोलर एनर्जी को कैप्चर किया है, उसमें से कार्बोहाइड्रेट सिंथेसाइज किया है, ठीक है, in the presence of that solar energy जो वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड है उसके थ्रू, और उसको स्टोर किया है, ठीक है। अब कुछ तो एनर्जी जो है वो प्लांट को भी चाहिएगी अपने खुद के सर्वाइवल के लिए, और बाकी जो एक्स्ट्रा एनर्जी है जो स्पेशली बेसिकली आप कह सकते हैं in the form of vegetables, in the form of fruits है, वो नॉन कंज्यूमर्स को या, अ, जो सॉरी जो नॉन प्रोड्यूसर्स हैं, जो कंज्यूमर्स हैं, उनको मिल जाएगी, ठीक है। चलिए इसके बाद दो तरीके के ecosystem होते हैं, इसको लेकर पूरे अलग-अलग चैप्टर्स दिए गए हैं, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। जैसे कि एक होता है टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल मतलब जो लैंड से रिलेटेड है, ठीक है, और दूसरा होता है एक्वेटिक ecosystem, जो कि एक्वेटिक वर्ड आया है यानी कि एक्वा वर्ड आया है, तो this is related to water ecosystem, ठीक है। इसको हम जो है वो अगले चैप्टर्स जो है हमारे टेरेस्ट्रियल ecosystem और एक्वेटिक ecosystem का वहां पर अच्छे से डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप यहां पर देख लीजिए कि टेरेस्ट्रियल ecosystem जो है क्या है, जो प्रोड्यूसर्स हैं वो कौन-कौन से होते हैं, हर्बेशियस एंड वुडी प्लांट्स, ठीक है। हर्बेशियस जो वर्ड है वो निकला है हर्ब से, ठीक, हर्बेशियस एंड वुडी प्लांट्स। और ecosystem, अगर एक्वेटिक ecosystem की हम बात करते हैं तो वहां पर प्रोड्यूसर्स क्या है, various species of microscopic algae, ठीक है। तो आप ये समझ के चलिएगा कि जो एक्वेटिक ecosystem होता है वहां पर भी हमारे क्या होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं, और वो क्या है, माइक्रोस्कोपिक एल्गी जो है वो, ठीक। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कंज्यूमर्स की। कंज्यूमर्स आर हेटेरोट्रॉफ्स और फैगोट्रॉफ्स, ठीक है। कंज्यूमर्स जो है वो अपना खाना खुद नहीं बना सकते, they are incapable of producing their own food, ठीक है। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस से वो अपना खाना खुद नहीं बना सकते। They depend on organic food derived from plants, animals और बोथ, ठीक। कंज्यूमर्स को भी दो ब्रॉड ग्रुप्स में जो है डिवाइड किया जाता है, one is your micro consumers and second one is your macro consumers, ठीक है। देखिए मैक्रो कंज्यूमर्स क्या होते हैं, They feed on plants और एनिमल्स और both and are categorized on the basis of their food source. जैसे कि आपको पता है प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी कंज्यूमर्स, या आप कह सकते हैं हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स जो होते हैं उस तरीके से, ठीक है। तो हर्बीवोर्स क्या होते हैं? दे आर प्राइमरी कंज्यूमर्स, ठीक है। ये फीड करते हैं मेनली ऑन प्लांट, जैसे कि काउ है, गाय, रैबिट, खरगोश, ठीक है। ये जो है क्या है, प्राइमरी कंज्यूमर्स है या हर्बीवोर्स है। इसके बाद सेकेंडरी कंज्यूमर्स की हम बात करते हैं तो they feed on primary consumers, वो प्राइमरी कंज्यूमर्स के ऊपर फीड करते हैं, जैसे कि वुल्फ्स, ठीक। Carnivores which feed on secondary consumers are called tertiary consumers. तो ये कार्निवोर्स जो है, जो आपके सेकेंडरी कंज्यूमर्स के ऊपर फीड करते हैं, उनको बोला जाता है टर्शरी कंज्यूमर्स, जैसे कि lions, lions can eat wolves, ठीक है। वुल्फ्स ने बेसिकली क्या किया कि मान लीजिए रैबिट को खाया और जो आपका लायंस है वो किसको खा रहा है, वुल्फ्स को, तो लायन क्या बन जाएगा आपका, है दोनों के दोनों कार्निवोरस ही, लेकिन लायंस आपका बन जाएगा टर्शरी कंज्यूमर, ठीक। ओमनीवोर्स भी होते हैं, ओमनीवोर्स इस तरीके के ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स दोनों खा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि इंसान है, मैन है और मंकी है, ये दोनों प्लांट्स और एनिमल्स को खा सकता है, तो दैट बिकम्स योर ओमनीवोर्स, ठीक। अब जो यहाँ पर वेजिटेरियन लोग हैं वो थोड़ा सा आप मेरी भावनाओं को समझिएगा, क्योंकि वो ये सवाल उठा सकते हैं कि हम तो एनिमल्स नहीं खाते, ठीक है। जनरल ह्यूमन बींग्स की बात हो रही है, ठीक है। अगर आप नहीं खाते हैं तो आप अपने आप को हर्बीवोर्स ही मानेंगे, ठीक है। चलिए, या अगर आपने अभी खाना छोड़ दिया है तो आप हर्बीवोर्स हो गए हैं, पहले आप ओमनीवोर्स थे, या आपने कभी भी अगर नहीं खाया है तो आप हर्बीवोर्स हैं, ठीक है। इस बात को लेकर थोड़ा सा आप मुझे माफ कीजिएगा अगर मैंने ये बोल दिया है कि इंसान ओमनीवोर्स होते हैं, ठीक है। जनरल इंसान की बात है, अगर आप नहीं खाते हैं तो आप हर्बीवोर्स हैं, ठीक। चलिए अगला देखते हैं micro consumers. Micro consumers are also known as saprotrophs. ये डिकम्पोजर्स होते हैं, डिकम्पोजर्स या ऑस्मोट्रॉफ्स इनको बोला जाता है। ये क्या है, they are bacteria and fungi which obtain energy and nutrients by decomposing dead organic substances, ठीक है। डिकम्पोजिंग डेड ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस यानी कि जो डेट्रिटस होते हैं of plants and animal origin, यानी कि ये जैसे यहां पर तो क्या है कि आप डायरेक्टली प्लांट्स और एनिमल्स पे फीड कर रहे हैं, लेकिन प्लांट्स एंड एनिमल्स का जो डीकेड पार्ट है, जो डेड पार्ट है, जो उसके ऊपर फीड करते हैं, they are known as decomposers, ठीक। The products of decomposition such as inorganic nutrients which are released in the ecosystem are reused by producers and thus recycled. तो जो डिकम्पोजिशन का प्रोसेस होता है, ठीक है, जो ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स वगैरह मिलते हैं उसको क्या करते हैं कि उसको जो मतलब वो जो ecosystem में रिलीज होते हैं उनको रीयूज किया जाता है बाय प्रोड्यूसर्स, और इस तरीके से वो रिसाइकिल हो जाते हैं। जैसे कि डिकम्पोजिशन से आपका ह्यूमस सब्सटेंस बनता है, ठीक है, यानी कि आपका ह्यूमस सब्सटेंस आपको पता है कि जो मैन्योर वगैरह बनने की प्रोसेस होती है उसको प्रोड्यूसर्स वापस से यूज करते हैं, यानी कि प्लांट्स वगैरह उसको यूज करके फिर से क्या होगा कि न्यूट्रिएंट साइकिल हो जाएगा। तो बेसिकली यही एक प्रोसेस होती है जिसको न्यूट्रिएंट साइकिलिंग की प्रोसेस बोला जाता है, ठीक।
इसके बाद जो earthworms and other certain soil organisms हैं, जैसे कि नेमाटोड्स एंड आर्थ्रोपॉड्स, ठीक है, ये भी क्या है, डेट्रिसस फीडर्स है and help in the decomposition of organic matter and are called detritivorous. इनको डेट्रीवोरस बोला जाता है। तो डेट्री वर्ड से ही आप समझ जाएंगे कि ये डेट्रिटस है, यानी कि आप ये जो है dead and decayed organic matter पे फीड करते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये दो तरीके के आपको जो कंज्यूमर्स हैं वो भी पता लग गए, प्राइमरी या आप नहीं, sorry, micro consumers and macro consumers. Macro में आप समझ गए कि वहां पर क्लासिफिकेशन है सेकेंडरी, प्राइमरी और टर्शरी का, और ओमनीवोर्स भी वहां पर है, हर्बीवोर्स कार्निवोर्स के साथ साथ। और आपने माइक्रो कंज्यूमर्स भी देख लिया, यानी कि जो सेप्रोट्रॉफ्स हैं या जो डिकम्पोजर्स हैं, ठीक है, ठीक है, ये आप यहां पर देख चुके हैं कि क्या-क्या चीजें हैं और किस तरीके से ये डेट्रीवोरस भी कहलाते हैं, और डेट्रिटस यानी कि जो प्लांट्स और एनिमल्स के डेड है, डिकम्पोज्ड है, उसके ऊपर ये फीड करते हैं, ठीक है। चलिए, इसके बाद हम देख लेते हैं classification of ecosystem. Natural ecosystem जो है वो दो तरीके से है, मैंने आपको फिर से बताया, इसको हम हालांकि बाद में और पढ़ेंगे अच्छे से, अलग-अलग चैप्टर्स यहां पर दिए गए हैं। Terrestrial, terrestrial is related to land, जैसे कि फॉरेस्ट, ग्रासलैंड्स और डेजर्ट्स, ठीक। एक्वेटिक, एक्वेटिक में क्या है कि फ्रेश वाटर, सलाइन वाटर और मरीन वाटर, ठीक। ये बेसिकली जो वाटर के अलग-अलग हैं ये सेलिनिटी के आधार पर होते हैं, ठीक है। सेलिनिटी मतलब कि उसमें कितना नमक है, ठीक। सेलिनिटी वर्ड जो है निकला है सॉल्ट से, कि कितना उसमें नमक है। फ्रेश वाटर में जनरली क्या होता है कि पांच परसेंट से कम नमक होता है, ठीक है, पांच परसेंट से कम नमक, सॉरी पांच परसेंट तो मैं बहुत ज्यादा बोल रहा हूं, फाइव पार्ट्स पर थाउजेंड, ठीक, फाइव पार्ट्स पर थाउजेंड यानी कि पॉइंट फाइव परसेंट से कम नमक जिसमें होता है, that is your fresh water, ठीक। सलाइन वाटर जो होता है जिसमें लगभग आपका पांच पॉइंट फाइव से साढ़े तीन परसेंट, यानी कि आप कहेंगे पांच से पैंतीस पीपीटी, ठीक है, जिसमें इतना नमक होता है वो सलाइन है, और उससे ज्यादा यानी कि पैंतीस पीपीटी से ज्यादा जिसमें आपका नमक है वो क्या कहलाता है, मरीन वाटर, ठीक। तो इसीलिए अलग-अलग वाटर है तो इसमें ecosystem भी अलग-अलग होता है, अलग-अलग प्लांट स्पीशीज है, अलग-अलग एनिमल स्पीशीज जो है वो इन अलग-अलग एक्वेटिक ecosystem में पाई जाती है, ठीक। इसके बाद यहां पर एक चीज दी गई है कि ecosystems are capable of maintaining their state of equilibrium, ठीक है। ecosystem जो है अपना स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम को मेंटेन कर सकते हैं। They can regulate their own species structure, वो अपने स्पीशीज स्ट्रक्चर को रेगुलेट कर सकते हैं, अपनी फंक्शनल प्रोसेसेस को रेगुलेट कर सकते हैं, और इस कैपेसिटी को, this capacity of self regulation of ecosystem is known as homeostasis. तो आपसे कभी कभार हो सकता है कि UPSC इस तरीके के कुछ टर्म्स भी पूछ देता है कि what is homeostasis, तो ध्यान रखेंगे homeostasis is सेल्फ रेगुलेशन ऑफ ecosystem, ठीक है, जो ecosystem की कैपेसिटी है टू सेल्फ रेगुलेट या टू रेगुलेट इटसेल्फ, उसको बोला जाता है होम्योस्टेसिस, ठीक। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं ecosystem services. Ecosystem कुछ सर्विसेज हमें प्रोवाइड करती है। As per the millennium ecosystem assessment MEA of 2005, ecosystem services जो है उनको चार कैटेगरीज में ग्रुप किया गया है। अब देखिए, मैं आपको थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले एक चीज और बताता हूं कि जब कल पहला लेक्चर आया था उसके बाद लोगों को कुछ किसी किसी व्यक्ति को यह डाउट हुआ था कि कुछ कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जो एग्जैक्टली बुक से मैच नहीं कर रहे हैं, ठीक है, या जो बुक में हम छोड़ दे रहे हैं, आप एक तरीके से कह सकते हैं। तो मैं आप लोगों से ये एक चीज बड़ी क्लियर करना चाहता हूं कि बुक को देखिए वर्ड टू वर्ड अगर पढ़ना होता तो मैं आपके सामने यहां पर बुक खोल के उसमें पढ़ रहा होता, लेकिन मैं आप लोगों के लिए अलग से इस तरीके से नोट्स बना के आप लोगों को पढ़ा रहा हूं। क्यों? क्योंकि कुछ एडिशनल पार्ट्स है, जैसे कि यहां पर ये सर्विसेज वगैरह दी गई है। अगर आप इसको बुक में जाके देखेंगे तो वहां पर ये हेडिंग के अंडर में उसके ऊपर जो हेडिंग लिखी हुई है वो है goods and services of the ecosystem. लेकिन यहां पर इस तरीके से मैं इसको चार कैटेगरी में डिवाइड करके आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, क्योंकि इस तरीके से ही एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, ठीक। और कुछ कुछ पार्ट ऐसे भी हो सकते हैं जिनको मॉडिफाई किया जाए, जैसे कि ये पार्ट किया गया है, या कुछ कुछ पार्ट ऐसा भी हो सकता है जिसको हम कवर ना करें, क्योंकि कुछ जैसे कल के एक पार्ट में एक सवाल आया था कि हिस्ट्री ऑफ Ecology हमने नहीं पढ़ाया। अब हिस्ट्री ऑफ Ecology पढ़ने का कोई ऐसा सच मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो एग्जाम में नहीं आएगा। अगर आप फिर भी अगर आपको मान लीजिए कोई पार्ट छोड़ा जा रहा है और अगर आप उसको पढ़ रहे हैं और आपको नहीं समझ में आता है तो आप पूछ जरूर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं स्पेसिफिकली आप लोगों से ये बात क्लियर करना चाहता हूं आप लोगों के साथ कि चीजें वहीं पढ़ाई जाएंगी जो एग्जैक्टली आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, समझने के लिए इंपॉर्टेंट है या एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वही कवर कराई जाएंगी, क्योंकि पूरी की पूरी बुक को as it is word by word reading करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, वो तो आप सब खुद भी कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, तो इसलिए इस तरीके से ही चीजें चलेंगी। आप लोगों को अगर सहमति है तो जरूर इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक। तो जो चार प्रोसेसेस हैं, जो चार सर्विसेज हैं ऑफ the ecosystem, उसमें से सबसे पहला है प्रोविजनिंग सर्विसेज। जैसे कि ecosystem हमें फूड प्रोवाइड करता है, क्रॉप्स प्रोवाइड करता है, स्पाइसेस प्रोवाइड करता है, वाटर देता है, हमें बिल्डिंग मटेरियल्स देता है, pharmaceuticals, biochemicals, industrial products, energy देता है in the terms of hydro power, biomass fuels. तो ये सारी की सारी क्या है, these are the provisioning services of ecosystem, ठीक। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं रेगुलेटिंग सर्विसेज की, तो regulating services is your carbon sequestration and climate regulation. Carbon sequestration जिसको नहीं पता है वर्ड, उसके लिए मैं बता दूं कि आपका जो नेचुरल यानी कि जो नेचर में कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है, जो कार्बन पाया जाता है, उसको एक्सट्रैक्ट करना है, यानी कि उसको खींचना है और उसको जो है कहीं पर, चाहे आप लैंड के फॉर्म में या किसी प्लांट के फॉर्म में उसको स्टोर करके रखें, that is known as carbon sequestration, ठीक है। हालांकि इसको हम बाद में जाके अच्छे से और पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए इतना समझ लीजिए कि जो कार्बन एक्सेस कार्बन है उसको क्या करना है, एक्सट्रैक्ट करना है नेचर से, और आप चाहे उसको ग्राउंड फॉर्म में, मतलब लैंड में अंदर, जैसे जो रॉक्स वगैरह होते हैं वहां पर भी कार्बन स्टोर होता है, ठीक है, प्लांट्स वगैरह के फॉर्म में भी जो कार्बन है वो स्टोर होता है, तो that is known as carbon sequestration. और क्लाइमेट रेगुलेशन का मतलब है कि किस तरीके से जो ecosystem है वो क्लाइमेट रेगुलेट करने में, यानी कि जो क्लाइमेट है उसको नियंत्रण करता है, ठीक है, नियंत्रित करता है, that is one of the regulating services. इसके बाद waste decomposition and detoxification, this is also another regulating service. Purification of water and air, this is again a regulating service. Crop pollination, ठीक है, पॉलिनेशन की प्रोसेस मैंने आपको कल बताई थी किस तरीके से पॉलन ग्रेन्स जो है वो मेल पार्ट से फीमेल पार्ट में मूव करते हैं, दैट इज क्रॉप पॉलिनेशन। इसके बाद pest and disease control, this is again regulating services. तो आपसे सवाल एग्जाम में इस तरीके से पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी सर्विसेज जो है वो किस कैटेगरी में आती है, ठीक है। अब अगर आप बुक से डायरेक्टली पढ़ेंगे तो आपको नहीं पता लगेगा, लेकिन यहां पर अगर आपको मैंने कुछ इस तरीके से कैटेगरीज बना के समझाया है तो अगर ये एग्जैक्ट कैटेगरीज आती हैं तो आप फिगर आउट कर सकते हैं, और अगर इनसे मिलती जुलती कुछ कैटेगरीज और आती हैं तो वो भी आप जो है अपने आप थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो अगली कैटेगरी है that is your supporting services, जैसे कि nutrient dispersal and nutrient cycling, this is the supporting service. Seed dispersal, this is again a supporting service. Cultural service क्या हो सकती है कि जैसे cultural, intellectual and spiritual inspiration, ठीक है, ये आपकी कल्चरल सर्विस है। इसको basically cultural and aesthetic services भी बोला जाता है, ठीक है। इसमें जैसे कि रिक्रिएशनल एक्सपीरियंसेस है including eco tourism, this all comes in the cultural and aesthetic services, ठीक। चलिए इसके बाद आगे बढ़ेंगे, एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ऑफ ecotone, ठीक है। ecotone क्या होता है, देखिए, ecotone is a zone of junction between two और मोर डाइवर्स इकोसिस्टम्स। जो दो अलग-अलग प्रकार के इकोसिस्टम्स हैं उनका जहां पर जंक्शन है, ठीक है, जो उनका जोन ऑफ जंक्शन है उसको बोला जाता है ecotone. जैसे कि जो मैनग्रोव फॉरेस्ट है, they represent an ecotone between the marine and terrestrial ecosystem, ठीक है। मैनग्रोव फॉरेस्ट जो है वो क्या है, मरीन और टेरेस्ट्रियल ecosystem के बीच में एक ecotone है, ठीक। अदर कुछ एग्जांपल्स है जैसे कि ग्रासलैंड, ग्रासलैंड जो है आपका ecotone है between the desert and the forest, ठीक है, desert and the forest. Estuary जो है वो आपके ecotone है between the fresh water and saline water, ठीक, between the fresh water and the saline water. इसी प्रकार से जो मार्शलैंड्स है, मार्शलैंड्स है जो रिवर बैंक्स है, they are the ecotone between dry and wet ecosystems, ठीक है। और बाकी मैनग्रोव फॉरेस्ट का तो यहां पर ऊपर दिया हुआ है कि mangrove forest is a ecotone between a marine and a terrestrial ecosystem, ठीक है। और यहां पर नीचे आप एक फिगर देख सकते हैं, बुक में जो फिगर है वो इससे थोड़ा सा अलग है, मैंने एक दूसरे फिगर आप लोगों को दिखाने की कोशिश की है कि जैसे ये लैंड जोन है, ठीक है, यहां पर लैंड है, यहां पर कौन-कौन सी स्पीशीज पाई जाएंगी वो आप यहां पर देख सकते हैं फिगर में, ठीक है। और ये एक्वेटिक जोन है, एक्वेटिक जोन में कौन-कौन सी फिशेस वगैरह पाई जाएंगी, जैसे फिशेस है या एम्फीबियंस वगैरह है, फ्रॉग वगैरह। और ये जो बीच का ट्रांजिशन जोन है, this transition zone is only known as your ecotone, ठीक है, इसी को ecotone बोला जाता है। और यहां पर जो नंबर ऑफ स्पीशीज है वो आप देख सकते हैं, कुछ थोड़ा सा इधर से मिलती जुलती है, कुछ थोड़ा इधर से मिलती जुलती है, और कुछ ऐसी स्पीशीज भी होंगी जो अलग होंगी, जो उन दोनों से अलग होंगी, ठीक है।
चलिए इसके बाद इसके जो करेक्टरिस्टिक्स है थोड़ा सा वो देख लेते हैं फिलहाल, फिर उसके बाद आपको एक पॉपुलेशन से संबंधित एक चीज और समझाएंगे। यहाँ पर करेक्टरिस्टिक्स इकोटोन्स के क्या है कि ये नैरो भी हो सकते हैं या फिर बड़े भी हो सकते हैं, वाइड भी हो सकते हैं, ठीक। It has the conditions intermediate of the adjacent ecosystems. जैसे कि अब यहां पर मैं आपको ecotone दिखा रहा हूं, जो ये ट्रांजिशन जोन है, इसमें कुछ करेक्टरिस्टिक आपके एक्वेटिक जोन के भी होंगे, कुछ करेक्टरिस्टिक जो है वो लैंड जोन के भी होंगे। क्यों? क्योंकि ये इन दोनों के बीच में लाई कर रहा है, ठीक है। तो इसीलिए इस जोन को जो है जोन ऑफ टेंशन भी बोला जाता है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जोन ऑफ टेंशन किससे संबंधित है, तो ध्यान रखिएगा जोन ऑफ टेंशन जो है it is related to ecotone, ठीक है। ये जो टर्म है जोन ऑफ टेंशन ये ecotone से रिलेटेड है, ठीक। इसके बाद देखिए it is linear as it shows progressive increase in species composition of one incoming community and simultaneous decrease in species of the other outgoing adjoining community. देखिए ये चीज क्या है कि जैसे मान लीजिए आपके पास, मैं आपको बता रहा हूं ग्रासलैंड, ठीक है। ग्रासलैंड मैंने आपको बताया कि एक ecotone है बिटवीन दी ग्रासलैंड स्पीशीज, मतलब जो ग्रासलैंड ecosystem है वो और जो फॉरेस्ट ecosystem है वो, ठीक है। यानी कि आप यहां पर कह सकते हैं जो डेजर्ट है, ठीक है, और डेजर्ट और जो आपका, अ, फॉरेस्ट है उसके बीच का जो स्पीशीज है that is your, आप कह सकते हैं ग्रासलैंड फॉरेस्ट का जो बीच का ecotone है वो, ठीक। अब इसके बीच में क्या है कि जो पॉपुलेशन ऑफ स्पीशीज होगी वो जैसे जैसे आप डेसिडुअस फॉरेस्ट से बाहर निकलेंगे, यानी कि आप कहेंगे कि जैसे जैसे आप ये बीच का जो ecotone का रीजन है यहां पर आएंगे तो इसकी पॉपुलेशन क्या होती जाएगी, डिक्रीज होती जाएगी, ठीक है। और साइमल्टेनियसली जैसे अगर आप मान लीजिए आप इस पॉइंट से आगे बढ़ रहे हैं, तो इस पॉइंट से आप आगे बढ़ेंगे तो आप क्या कर रहे हैं कि फॉरेस्ट रीजन से दूर जा रहे हैं, ठीक है, और ग्रासलैंड स्पीशीज जो ग्रासलैंड ecosystem है उसके नजदीक जा रहे हैं। तो जैसे जैसे क्या होगा, जो हमारी आउटगोइंग कम्युनिटी है, आउटगोइंग कम्युनिटी हमारी क्या है इसमें, डेसिडुअस फॉरेस्ट की जो स्पीशीज है वो क्यों आउटगोइंग है, क्योंकि हम उससे दूर जा रहे हैं। तो जैसे जैसे हम उससे दूर जाएंगे तो उसकी पॉपुलेशन क्या हो रही है आप देख रहे हैं, डिक्रीज कर रही है, ठीक। और जो इसके विपरीत तरफ है, यानी कि जैसे जैसे हमारी जो हम ग्रासलैंड ecosystem के नजदीक जा रहे हैं तो जो ग्रासलैंड ecosystem की पॉपुलेशन होगी या जो उसकी स्पीशीज होगी उनकी पॉपुलेशन क्या होती जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, because that becomes your incoming species, ठीक है, या इनकमिंग कम्युनिटी हो जाएगी ये। और ये वाली जो है यानी कि जो आपकी फॉरेस्ट से संबंधित है ये आपकी क्या हो जाएगी, आउटगोइंग कम्युनिटी, ठीक है। इसीलिए यहां पर यह चीज साफ साफ तौर पर लिखी गई है कि species composition of one incoming community में क्या हो रहा है, इनकमिंग कम्युनिटी में इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। जो मैं बात कर रहा हूं कि जो ग्रासलैंड स्पीशीज है वो बढ़ रही है, ठीक है, और जो आउटगोइंग एडजॉइनिंग कम्युनिटी है उसकी पॉपुलेशन क्या कर रही है, साइमल्टेनियस डिक्रीज हो रहा है, उसकी स्पीशीज की जो पॉपुलेशन है उसमें डिक्रीज हो रहा है। ये आप यहां से समझ सकते हैं कि जिस तरीके से हम इससे दूर जा रहे हैं या डिक्रीज कर रही है, और जिसके हम नजदीक जा रहे हैं उसकी पॉपुलेशन क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है। ये चीज आप बहुत क्लियर तरीके से यहां से I hope समझ गए होंगे।
इसके बाद a well developed ecotone contains some organisms which are entirely different from that of the adjoining communities. ये एक बहुत ही मैं कहूँगा यूनिक कैरेक्टर है ecotone का कि इसमें कुछ ऐसे स्पीशीज भी पाए जाते हैं जो एडजॉइनिंग कम्युनिटीज में या जो एडजॉइनिंग ecosystem है वहाँ पर नहीं पाए जाते, उनसे बिल्कुल अलग है, ठीक है। And sometimes the number of species and the population density of some of the species is much greater in this zone than either community, ठीक है, कि जो आसपास की बगल अगल बगल की जो कम्युनिटीज है, जो एडजॉइनिंग कम्युनिटीज है, जो एडजॉइनिंग इकोसिस्टम्स है, उनके कंपैरिजन में आप बात करेंगे यहाँ पर कुछ स्पीशीज की जो संख्या है और जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो उस तरीके की जो स्पीशीज है उनको बोला जाता है edge species. और ये जो इफेक्ट है, यानी कि ये जो इस तरीके का फिनोमेना होता है कि कुछ स्पीशीज की संख्या जो है वो एडजॉइनिंग कम्युनिटीज या एडजॉइनिंग ecosystem से बहुत ज्यादा है, उस फिनोमेना को बोला जाता है edge effect, ठीक। और ये जो नंबर ऑफ स्पीशीज है जो मोस्ट अबेंडेंटली पाई जाती है इस जोन में, उसको बोला जाता है edge species, ठीक है। तो ये आप टर्म्स ध्यान रखिएगा, edge effect, edge species, और आपका जो ये टर्म मैंने आपको यहां पर समझाया that is your zone of tension, ये किससे संबंधित है? ये सारे के सारे टर्म संबंधित है ecotone से। और ecotone क्या है? ecotone आपका बेसिकली आप कह सकते हैं कि एक ट्रांजिशन जोन है बिटवीन टू एडजॉइनिंग इकोसिस्टम्स, ठीक है। चलिए इसको लेकर थोड़ा सा एक टर्म और है वो भी इंपॉर्टेंट है, उसको भी समझ लेते हैं, that is your niche, ठीक है। ये टर्म्स जो है इसको niche बोला जाता है, niche, ठीक। A niche is a unique functional role और place of a species in ecosystem, ठीक है। किसी भी ecosystem में कोई भी स्पीशीज है, ठीक है, वो क्या यूनिक फंक्शनल रोल प्ले करता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा वर्ड है यूनिक, यूनिक का मतलब है कि हर स्पीशीज के लिए अलग-अलग होगा, ठीक है। कोई भी दो स्पीशीज के लिए जो फंक्शनल रोल है वो सेम नहीं होगा। तो यहीं से आप एक चीज समझ सकते हैं सिर्फ इस लाइन से ही कि हर स्पीशीज का जो niche है, ठीक है, every species has got its unique niche. क्यों? क्योंकि जो फंक्शनल रोल है वो यूनिक होगा, और जैसे ही फंक्शनल रोल यूनिक होता है तो फंक्शनल रोल अगर यूनिक हो गया तो वो क्या है, niche, यानी कि every organism has its unique niche, ठीक। यानी कि जो niche है, जो फंक्शनल रोल है और जो प्लेस है वो कैसी है, यूनिक है, ठीक। It is a description of all the biological, physical and chemical factors that a species need to survive, stay healthy and reproduce, ठीक है। ये इस तरीके के सारे के सारे फैक्टर्स का एक डिस्क्रिप्शन है। कैसे फैक्टर्स है वो? बायोलॉजिकल फैक्टर्स है, फिजिकल फैक्टर्स है और केमिकल फैक्टर्स है, जो किसी भी स्पीशीज को जिनकी जरूरत है किस चीज के लिए, सर्वाइव करने के लिए, हेल्दी रहने के लिए और रिप्रोड्यूस करने के लिए, ठीक। अब यहीं पर देखिए ये चीज यहां पर लिखी हुई गई है जो मैं आपको ऊपर समझा रहा था कि a niche is unique for a species which means no two species have exactly identical niche. जो दो स्पीशीज है उनकी niche जो है वो सेम नहीं हो सकती है, क्योंकि हर स्पीशीज की जो niche है वो कैसी है, यूनिक है, ठीक।
Niche plays an important role in the conservation of organisms. Niche जो है वो ऑर्गेनिजम्स के कंजर्वेशन में भी जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। If we have to conserve species in its native habitat, ठीक है, अगर हमें किसी भी स्पीशीज को, यानी कि किसी भी प्लांट है, कोई भी एनिमल है, उसकी कोई भी स्पीशीज है, कोई उसकी प्रजाति है, अगर उसको हमें कंजर्व करना है, उसको संरक्षित करना है, बचाना है, तो we should have knowledge about the niche requirements of the species. तो हमें उस स्पीशीज के niche की क्या-क्या रिक्वायरमेंट है वो पता होनी चाहिए, and should ensure that all the requirements of it niche are fulfilled. और ये हमें इंश्योर करना पड़ेगा, ये हमें सुनिश्चित करना पड़ेगा कि उसकी niche की जो भी रिक्वायरमेंट्स है, जो भी जरूरत है, उनको पूरा किया जाए, तभी जाके हम उस प्लांट स्पीशीज की या एनिमल स्पीशीज की जो प्रजाति है, जो स्पीशीज है, उसको क्या कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद niche के भी टाइप्स होते हैं। देखिए, पहला है हैबिटेट niche, जहां पर वो रहता है, that is known as is habitat niche. ठीक, उसके बाद फूड niche. फूड niche का मतलब है कि व्हाट इट ईट्स और decomposes and what species it competes with. ठीक है, वो क्या खाता है, क्या डिकम्पोज करता है और किन स्पीशीज के साथ वो कंपीट करता है, यानी कि मुकाबला करता है, वो इंक्लूडेड है फूड niche में। ठीक, इसके बाद अगले niche है that is your reproductive niche, how and when it reproduces, वो किस तरीके से रिप्रोड्यूस करता है और कब रिप्रोड्यूस करता है, that includes in its reproductive niche. ठीक, इसके बाद अगला आ जाता है last, that is physical and chemical niche, temperature, land shape, land slope, humidity and other requirements, these are included in the physical and chemical niche of an species. ठीक, इसके बाद आप लोगों को ये लग सकता है कि जो niche वर्ड है, ठीक है, या जो फिनोमेना ऑफ niche है और हैबिटेट है, वो दोनों सेम है, लेकिन ऐसा नहीं है। उनमें अंतर देखिए क्या है। Habitat of a species is like its address, ठीक है, जहां पर वो रहता है, यानी कि आप तरीके से बात कर सकते हैं, जो मैंने यहां पर आपको एक niche दिखाई है, दैट इज हैबिटेट niche. ठीक है, इसमें से जो हैबिटेट niche है वो पूरा का पूरा हैबिटेट उसके अंदर आ गया, जहां पर वो रहता है। हैबिटेट सिर्फ इतने से ही संबंधित है कि वो जहां पर रहता है, लेकिन niche क्या है, niche can be thought of as its profession, कि उसकी एक्टिविटीज और उसके रिस्पॉन्सेस क्या है to the species, that is known as niche. ठीक है, a niche is a unique for a species while many species share the habitat. ठीक है, मैंने आपको पहले ही बताया कि किसी भी स्पीशीज की, या आप कहें कि हर स्पीशीज की जो niche है वो कैसी होगी, यूनिक होगी। ठीक है, कोई भी दो स्पीशीज की जो niche है वो सेम नहीं हो सकती। ठीक है, आइडेंटिकल या सिमिलर नहीं हो सकती है। लेकिन हैबिटेट की जहां तक बात है, बहुत सारे स्पीशीज या बहुत सारी प्रजातियां ऐसी हैं जो हैबिटेट शेयर करती हैं, वो एक ही जगह पर रहती हैं, तो उनका हैबिटेट सेम होता है। ठीक, no two species in habitat can have the same niche. एक हैबिटेट में रहने वाली दो स्पीशीज के भी niche जो है वो सेम नहीं हो सकते। क्यों? This is because of the competition with one another until one is displaced. ठीक है, क्योंकि आपस में क्या होगा कि फिर वो एक दूसरे से कंपीट करेंगी और जब तक एक डिस्प्लेस नहीं हो जाती है। यहां पर आप चीज को ध्यान रखिए, डार्विन्स थ्योरी, जो डार्विन्स की थ्योरी ऑफ फिटेस्ट है, दैट इज जो सबसे ज्यादा फिट है, द फिटेस्ट विल सर्वाइव। तो वही वाली यहाँ पर बात है कि अगर दो स्पीशीज होंगी, ठीक है, अगर एक, अ, हैबिटेट में दो स्पीशीज हैं तो वो आपस में हर चीज को लेकर, हैबिटेट को लेकर, फूड को लेकर, उसका जो रिप्रोडक्टिव रिक्वायरमेंट्स है उसको लेकर, जो उसकी केमिकल एंड फिजिकल रिक्वायरमेंट्स है उसको लेकर आपस में क्या करेंगी, मुकाबला करेंगी, कंपीट करेंगी। और जब तक एक स्पीशीज डिस्प्लेस नहीं हो जाती है तब तक उनके बीच में जो कंपटीशन है वो चलता रहेगा। तो इसीलिए आप इस बात को साफ-साफ समझ के चलिए कि अगर एक ही हैबिटेट में रहने वाली दो स्पीशीज भी हैं तब भी उनका जो niche है वो अलग-अलग होगा, सेम नहीं होगा। ठीक, इसके बाद जैसे यहां पर लिखा गया है कि large number of different species of insects जो है may be pest of the same plant, वो किसी एक सेम प्लांट के ऊपर पेस्ट हो सकते हैं, लेकिन वो कोएग्जिस्ट क्यों करते हैं? वो इसीलिए कोएग्जिस्ट करते हैं क्योंकि वो different parts of the same plant पर फीड करते हैं। कभी भी आप देखिएगा कोई भी अगर दो डिफरेंट स्पीशीज है, ठीक है, वो भले ही एक ही प्लांट के ऊपर पेस्ट है, वो एक ही प्लांट के ऊपर सर्वाइव कर रहे हैं, लेकिन वो एक प्लांट के एक ही पार्ट के ऊपर फीड नहीं कर रहे होंगे। ठीक है, कोई हो सकता है कि लीफ के ऊपर फीड कर रहा हो, कोई हो सकता है स्टेम के ऊपर फीड कर रहा हो, कोई हो सकता है कि उसके जो बार्क होती है, अगर पेड़ वगैरह की बात करें तो जो बार्क होती है उसके ऊपर कर रहा हो, कोई रूट्स के ऊपर कर रहा हो, कोई उसके फ्रूट्स के ऊपर कर रहा हो, कोई फ्लावर्स के ऊपर कर रहा हो, लेकिन हर स्पीशीज जो है वो अलग-अलग पार्ट के ऊपर फीड करेगा, तभी वो क्या कर सकता है कि उसकी niche, क्योंकि जैसे ही उसका मान लीजिए हैबिटेट चेंज होता है, मतलब ओवरऑल अगर प्लांट की बात करें, लेकिन वो अगर फीड कर रहा है फ्लावर के ऊपर, अगर वो फीड कर रहा है फ्रूट के ऊपर, तो उसकी जो फूड niche है वो चेंज हो जाएगी, और जैसे ही उसकी जो फूड niche चेंज होती है तो उसकी जो ओवरऑल niche है वो क्या हो जाएगी, यूनिक हो जाएगी। ठीक है, तो आई होप ये कंसेप्ट आप समझ गए होंगे कि niche क्या है और उसका हैबिटेट से किस तरीके से वो अलग है। ठीक, तो यहां पर हमने जो ecosystem का टॉपिक है या जो ecosystem का लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है उसको काफी अच्छे से डिटेल में डिस्कस कर लिया है। आई होप कि आपको इससे रिलेटेड जितने भी कंसेप्ट हैं ecosystem से रिलेटेड, और जो हमने यहां पर बात करी है about the consumers, types of consumers के बारे में हमने बात करी है, ecotone को लेकर हम लोगों ने बात की है, जो हमारे कंपोनेंट्स ऑफ ecosystem है, biotic components, abiotic components, उनको लेकर बात की है, niche को लेकर बात की है, niche से संबंधित हमने हैबिटेट का डिफरेंस देखा, ecotone को हमने समझा। तो ये सारे के सारे कंसेप्ट्स आई होप आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, अब इसमें जो है इस चैप्टर में जो दो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है और बचे हुए हैं, that is one is your biome and other one is your biosphere, तो उसको हम आने वाले लेक्चर्स में कंप्लीट कर लेंगे। तो अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों के बीच में इसको शेयर कीजिए, और अपने जो कमेंट्स हैं, अपने जो क्वेरीज हैं वो जरूर हमसे पूछिए, अपने फीडबैक भी आप देना चाहते हैं तो वो भी जरूर आप दे सकते हैं। बाकी हमसे ज्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज करें, वहां पर भी हम लोग चीजों को डिस्कस करते रहते हैं।
और अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहते हैं, कुछ चीज़ पूछना चाहें या कुछ चीज़ बताना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी का यूज़ भी कर सकते हैं, that is ookul dot C O at the rate Gmail dot com, ठीक है। और बहुत जल्द इस पूरे के पूरे कोर्स का जो लिंक है वो आप लोगों को वेबसाइट पर एनरोल करने के लिए मिल जाएगा। वहां पर आपको नोट्स, क्विजेस वगैरह भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, but that will be a paid course, ठीक है। वो एक पेड कोर्स होगा, बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट उसकी रहेगी, लेकिन वो पेड कोर्स रहेगा। किसी को अगर वीडियोस देखने हैं तो वो वीडियोस यूट्यूब पर देख सकता है, ठीक है। फिलहाल के लिए सारे वीडियोस यूट्यूब पर अवेलेबल रहेंगे। और नोट्स और क्विजेस की अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो वो आप फिर जाके वेबसाइट के थ्रू कोर्स एनरोल करके, कोर्स में परचेस करके वहां से ले सकते हैं, ठीक है। जैसे ही आपको लिंक आएगा, मतलब जैसे ही आपको, जैसे ही वो कोर्स का लिंक आपको मिलेगा वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप वेबसाइट विजिट करके भी देख सकते हैं, that is ookul dot C O. वहां पर भी आपको क्विजेस, जो कोर्सेज का सेक्शन है, वहां पर वो चीज दिख जाएगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye, जय हिंद।